राजदानी दिलही में जो हाल ही में हिंसा हुई इसकी वज़े से सरकार को भी काफी नुकसान उठाना पड़ा और दिलही में दंगा फैलाने वालों ने लोगों के घर दुकानों को तो नहीं छोड़ा लेकिन साथी सरकारी संपत्यों को भी काफी नुकसान पहुशाया दिलह में आगजनी की गई और हिंसा को भढ़काया गया इन सभी के दोरान हिंसा को भढ़काने वाले लोगों की हत्या करने वाले और लोगों को डराकर अपने घरों में रहने के लिए मजबूर करने वाले हर एक धर्मांदों के किलाफ कड़ी कारवाही की मांग की गई है और इसी क उनको बता दे कि शहर के महात्मा गांधी नगर गुरू के पास यहां अंदोलन चीड़ा गया है यहां पर सभी हिंदू संगठन के लोग एक साथ मिलकर धन्ने पर बैठे हुए हैं उनका कहना है कि दिलही में हाल में हिम जो दंगे भड़काए गए उसके उपर सरकार के द्व कर आगजन ही की गई जो हवालतार और आईबी ऑफिसर्स की भी हत्या कर दी गई दंगाईयों का होस्ता तो इतना बलंद हो गया कि वो लोग तो पलिस वालों को भी मारने पर उतर आए इस तरह के जो दंगे यहां पर सून योजित करके दिलही में फैलाए गए और इस तरह जो लोग इन दंगाईयों को सामरक्षन दे रहे उन पर भी कड़ी कारवाही की मांग करते हुए यह सभी हिंदू संगठन आज यहां पर धन्ने पर बैठे है जे लोगों नी हर्त्या थाई चे आने विशेशकरी ने पोलिस गलना रतनलाजी छे अंकित सर्मा एभी ओफिसर चे एमनी हर्त्य थाई चे तो आ बदा विशेई नी तपास चे ए एनाए ने आपवामा आवे एभी आमारी एक मांग चे साथे साथे दिली सरकारे त्याना मोल्वियों नी जे पगार थे एवधारे करी थे पन साथे जाते आज भुवामा आवे के जो के आपड़े एक सेकुलर राश्टर चीए शताए आपड़ा जे हिंदूों ना धर्म स्तान से त्याना पुजारी थे एलोपोने कोई पंजातन से एक मां १ूरे ब्लूवियों ने अपनों व्यंदीर थे जाु क करता ही बंसारी सरकार थे पंड़ा थे एक मांगवरे ख़े एक मांग भुजाल आपजू कर वामा आवे अम्राज फर्वरी माहमा माराष्ट्रमा थाने मां बंगलादेशी गूसपेटी महिलाओ पकड़ाया अन एमना पासे ती जाली फर्जी एवा डोकिमेंट्स बदा कागण पत्राम वेया एमा अधर काड़ पन होतो चुस्नी काड़ पन होतो तो आवी रिते फर्जी कागण या देश माती बहर काड़वामा आवे आवी मांगोत आते आज आवमें अहिया बदा राच्चे इन्दों अन्दोलन माटे बेगा तया छिए